तुम्हारे लिए ये सही जगा नहीं है, तुम्हें एक एड्रस देती हो तुम वहाँ पर आजा, सबसे पहले फात्मा बाजार आएगा, उस बाजार से तुम्हें सेकिंड लेफ्ट लेना होगा, 500 मीटर की दूरी पर तुम्हें एक पुरानी बिल्डिंग दिखाई देगी, लेफ्ट में छोटी विंडो है उसे खौलो, बाजन एक, दिषंगे है आप तुम्हें निच्ट इच्ट ट्यूम्हेंश्ख एक... दिख जए उनbyast ऋर्ड़पों आएवे विन एब टे नाएवे, लेबके… involves agreeing व हो द्व выглядит, क्या बात करनी है? सोहेल मेरे टीम के चार लोगों को किड्नैप करके यहाँ पाकिस्तान लाया है उन्हें जहाँ भी छुपाया है वहाँ से उन्हें आजाद कराके इंडिया ले जाना है Impossible, सोहेल इबराहीम कुरेशी की तरह नहीं है दस जगहों पे दस लोगों को वो एक साथ एक बार में ऑपरेट कर सकता है सोहेल का next movement last second तक किसी को भी नहीं पता चलता है उसे कब क्या चाहिए? क्या करना है वो नहीं बताता टॉपिक वहीं close सोहेल की planning जान नहीं सकते तुम Execution Destructive अगर यहां अपने दोस्तों के लिए आये हो तुम, तो उन्हें भूल जाओ, आल्रेडी मार दिये गए होंगे अगर मार नहीं होता, तो उन्हें इंडिया में मिलते ही मार देता इतनी प्लैनिंग, इतना एक्जिक्यूशन नहीं होता, किसी वज़े से उन्चारों को जिन्दा रखा है बचाना है उन्हें जो बोल रही हूं तुम्हें समझ नहीं आता, ये कराची है, यहां कुरैशी को कोई टेच भी नहीं कर सकता कब कहां क्या हो जाए इसका कुछ भी पता नहीं, यहां का शासन भी उसके ओर्डर फॉलो करता है, आम से लेकर हास तक सबके सब उस कुरैशी की गुलामी करते हैं सोहेल को पकड़ना मुश्किल है, नहीं मिलेगा तुम्हें मिलेगा इतनी सिक्यूरिटी होने के बाद भी वो अपने घर में ही बैठा हुआ है, सोहेल कोई खुश्बू नहीं है, जो अपने आप ही फैलेगी, अगर वो कुछ करना चाहता है तो एक जगा पर नहीं बैठ सकता प्लान क्या है? तो एक जगा पर लगा रखे हैं अल्रडी सेवन हाउसे के हर एक रूट पर लगा रखा है इस नोट इनफ उस रोड से कनेक्टे सारे रोड पर चाहिए 1993 से लेकर 26 ग्यारा तक इंडिया में 50 से ज़्यादा टर्रिस्ट अटेक हुए है इसमें जो भी देश अफेक्ट हुए है उन देशों की लिस्ट में इंडिया टॉप त्री में है इस टर्रिस्म को पाकिस्तान के ISI का सपोर्ट है उसके अलावा यहां के लोग भी उनसे मिले हुए है इस करेंटली सेकेंड मोस्ट वॉन्टेट क्रिमिनल ऑन आर्थ नीडलेस टू से नंबर वन फॉर इंडिया एब्राहिम कुरेशी फेक करेंशी ड्रग ट्रेडिंग 1993 सीरियल बॉम किलिंग एनी टेरोरिस्ट एक्टिविटीज इन इंडिया डिरेक्टली कनेक्टेड टो हीम सर पाकिस्तान ने कुरेशी को अपने पैरामीटर में पूरी तरह से सेकीरिटी दी हुई है उस देश के प्रेजिडेंट से ज्यादा इज़द कुरेशी को दी जाती है इन सारी बातों का प्रूफ उसके घर के एंडरेस के साथ सारी इंफोर्मेशन इस फाइल में है गुड़ वर्क कुलकर्णी दो महिने के अंदर जी एट कंट्रीज की समिट होने वाली है इंडिया में जो आतंकवाद हो रहा है उसे स्पॉंसर करने वाला पाकिस्तान है हम उसे बोलेंगे कि कुरेशी को हमारे हवाले करो हमारे पास जो भी सबूत है उन्हें कुलाबरेट करके एक डीटेल्ड रिपोर्ट प्रिपेर करो वी विल प्रिजन दैट इन दे समिट यस सार कराचे की जो हमारे एजेंट्स है उन्होंने का कॉल इंटरसप्ट किया है रिकॉर्ड भी किया है यह वोइस मेसेज़े सर लेट मी एर थेंक्यू सर बोलिये सर नाइंटीन नैंटी थी का सीरियल ब्लास्ट का मेन है कियोज़्ड कुरैशी का राइट हैंड अब्दूल सलीम 26 को सीरिया आ रहा है हाँ तो सर वी अर प्लैनिंग टो कवर्ट ओपरेशन हम लोग उससे सरूर इंडिया लेकर आएंगे ये तुम क्या कह रहे है कुलकरणी सीरिया में जाकर कोवर्ट ओपरेशन करोगे फेल हो गया ना तो उस देश के साथ हमारा जो रिलेशन है वो खराब हो जाएगा अंतर राश्ट्रिय स्तर पर भी हमारे इंडिया की काफी बदनामी होगी दो महिने रुख जो जी एट समिट होने के बाद देखेंगे सर अब्दुल सलीम दस साल बाद फर्स टाइम अपनी कंट्री से बाहर जा रहा है क्यों जा रहा है पता नहीं सर इंडिया का इस इंसिटेंस से कोई संबद नहीं है अगर वो हमारे हाथ लग गया तो उससे हमें जो इंफर्मिशन मिलेगी उस रेकॉर्ड को जेड समिट में पेश कर देंगे फिर कुरेशी की मांग आप कर सकते हैं सर इससे विन-विन सिचुईशन प्लीज इस ओपरेशन को लीड कॉन करेगा अर्जुन अर्जुन शेखार अर्जुन अर्जुन शेखार मार्शल अंडरकवार ट्वल्ड मिसंस अकॉंपलिज़िज़ अर्जुन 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 थे रच्छावर्ण पर्साइशन जब में आसे ट्रिप नौट साइब पॉंट रविंद्र नश्मिन, नेंहूंडर्मिर्स अवे अह्माद, इन नप्सिचिए अल्सेट, सर्व कोपी इट 15 अगर्ण फ्लूर 20 अगर्ण फ्लूर 20 अगर्ण 10 अगर्ण 20 अगर्ण 20 अगर्ण परिमीट अनदर टू मिनिट्स तार्गेट वी लेर अर्जुन जो आ रहा है वो कौन है कन्फर्म करो एमध गेट थे कन्फरमेशन पूरे पंद्रा लोग आ रहे हैं सर और टार्गेट सेंटर कार में है आई वांट विज्वल कन्फरमेशन टार्गेट मास्क में है सर अश्वन पोपेट अश्वन को वेरिग तो उस्वाइब अदे गेट में रहे हैं एक पर एक करेंजू पर आपको थे ओंड हो इन्पुट काफी दूर है सर अर्जुन विदाउट विजूल कन्फरमेशन आइकान नौट गो अहेड उसे कार से बाहर आने दीजिये सर मुखनेशन नौग कर दो यहийक यहां स्रोच का मिवारो спट गरोस की है अले कुम आले कम तूब आहते हैं है और शेंण सी मो एंज जी थाथ में और सुछ तूब pię जा शेछने अजों है बफ me अर्जुन आप द्ट हो क्यों ज य सिर अच्रो xuको Western बसे पूंद के बारे में फार मुझे इंटल की मिल है वो क्रेक्ट है जिस कार में आने वाला था ऑर जिस कार में आया है उसका दिटेल मैच हो रहा है इसका मतलब वो अब तॉल सल Covid है, sir हम तुम्हारे तरीके से या उप्रिशन नहीं चला सकते अर्जुन, समझे आपको कन्फर्मेशन चाहिए ना सर पांच मिनिट में देता हूँ अर्जुन, वाट वी लॉस्ट अओडियो सर् वाट गाइस, प्लान बी अर्फ अर्फा 3 बाव बाव 4 अर्फ जोग प्लान, और अर्फ प्लान, वाट ड्ल्टा वाववव, यॉञ अर्फ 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 उघ्टक्त सबस्रीच कुदक एभ अपे को इह वोग्य। 800 में अधर में साथ फॉइड प्राइट में हो जब होट इज थे जब फॉप फ़ए जब सर फीम में फैट सेंस मिनट बाइपेड दुइड दूज को नरे तू शाले, नाम है अर्चुन, इंडियान. सारी सब्सक्राइब सकतरों मैं हुआ मैं आपक है श्राइब वीज़िस ड़ीज़ थे रेक्र है श्रॉक्षर्डिक पींवन से सब्सक्राइब में भीडियर मिन दुट दो, गो, संव खूँ! आजया! आजया! करेंगो, देखिव करें! रड़ खूँए, कामाज़! कामाँ! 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 शुए! अज्ट अप्रोच अपूचें़! दोस्य है, कामाँ! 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 में अजय करे पेंक, केंश… में रडिज, केंशी, केंशी,urst में, अॉआ आदे धिए!! ि हगय lira! झादे एप। ₙऑद… अ गो गो गो! don't bother about me प्षषण्टाब प्षषण्टाबग प्षण्टाब प्लीज़ थो शाल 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 रुटअ जाल दूख जाल स्वेट अच्छों कर दो च्राफ थे लुटे हुट ओल नहाँ विपकप मेट सथ्वेश्ड़्स झाल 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 आर्जुन, पहले तुम आउडर लेना सीख लो, तुम टेंशन देकर मुझे महाँ डालोगे, इसको जड़ा देख लेना, आउप्रेशन तो सक्सेस हो गया ना सर् कुछ गड़बढ हो जाती तो, हमारी नौकरी जली जाती, नौ, हमारा सर जोग जाता, है सलीम भाई, कैसे हो, अब सुधर्जा सलीम, इंडिया बदल गया है, अब हम लोग भी बुरे लोग बन गया है, सलीम के साथ, जो लोग आये थे, उनकी बॉड़ी को उन लोगों ने, आल्रेडी कानाची शेफ्ट कर दिया है, कुरेशी को पता चल गया होगा, कुरेशी के दिमाग को समझना, बहुत ही मुश्किल है, तुमारी पंच लाइन क्या है, हम, एक्सपेक्ट दी साथ, तुमा मिना मुशली कुरेशी कानाचի शेला लाइन की शारी विर आलीम है झाल झाल इंडिया वाले शायद भूल गया कि मैं कौन हूँ आग से खेलने का अन्जाम क्या होता है ये मैं फिर से उनको यातिला हूंगा तर्ली ते जूर कि आपूल से उनको रहा हूंगा झाल था है बूपने जिल्ली तिल्वाल मस्य तो माइक वरी तो एक फिर से आपूल अरे रामकृष्णा क्या हुआ तुझे अपने बैंक से लोन दिलाने को कहा तो भाग ना अंटी आज कर लोग बैंक से लोन लेकर लंडन भाग रहे हैं ना तो बैंक मैनेजर ज़रा ड़रा हुआ है लेकिन हम अपना घरबार छोड़के कहां भागेंगे मंदेशन के ज़रा हां मैं अभी बैंक में हूँ ना इनक निश्ट वेकार प्रमेश्वारम बोलते हैं मुझे बच्चे पापा कहके बुलाते हैं दिनननता और मा बाप अब कहते हैं है कुछ details चाहिए आगए हो तो वो भी बता दू साहरा मेरी सीट पे बैठें और नहीं तो क्या करूं suddenly आपने तीस साल की सर्विस में तीस दिन लिव लिया होगा मैंने और तुमने तीन साल की सर्विस में 365 पैसर दीन लीव लिया है बोलने का तो कोई फादा है नहीं जिस स्पोर्ट्स कोटा से तुम्हें जॉब मिला है ना उनको बोलना चाहिए तुम तो लीव लेके चले जाते हो और तुम्हारा काम मुझे करने को कहा जाता है कैसे करूंगा मैं सर में एक फुटबॉल मैच खिलने गया था सर जनाब मैच खिलने जाते हैं मैं फ्रेंड्स और फैमिली को टीवी के सामने बिठा देता हूं अगले मैच में उनको पका पानी पिलाओंगा सर मतलब अग्ला मैच भी नहीं खेलेगा तु तो एक काम कर इन सब को कॉल कर क्यों लोन नहीं भरा के सब्सक्राइब कर अगर हम इने फोन नहीं करेंगे ना तो यह हमारा बैंक बूल जाएंगे जैसे तुम गेम बूल रहे हैं इसमें हजार लोगों का नंबर है कम से कम 500 लोगो को फोन कर और लोन के लिए बोलना उनको सर इनको मिस्ट कॉल दिने में ही शाम हो जाएगी लोन की बात कप करूं लीव लेके जाता है और ग्राउंड पे बेंच पर बैठा रहता है इससे तो अच्छा है कि तु लोगों को फोन करके लोन के लिए तंक्या कर तुमारे कोच और करिणी खाली थी तो हमको फाइल देकर बिठा दिया और फोचने पर बोला टीम इसफिरेट इसली है यह ने आप ने इन सब को पहले ही कल कर लिया कर लिया क्या कहा युश लगों दि लोन ंव इस बदी बैंग या और पर शली घालिया तो आपने क्या किया था वोन पर दिय कर देंगे हां हलो मैं रामकृष्णा मैं इस्बीड बैंक से बात कर रहा हूं ओनली बीप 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 ना हां सिनु भाई देखिए रामकृष्ण जी हमारे पास दो ही ऑप्शन है पहला मस्का लगाने का और दूसरा जाड देने का फर्स्ट में तकलीफ होगी सेकंड अरे य dislod collecting सो अरे देंगे से अरे यार फोन पे हमें कोई बड़ गिप जाए पार्ट नहीं सुनारा भाड जांए पyार से बात नहीं कर रहा है ने न क्रों पिछी अ्यू कि वह कर लोगी में झाली कर लो किसे प्रोबरे डिम जीश करना यही मेरी दूट galaxies क्रोज चूं की त तो बलाऊंगा ना और क्या गुस्सा होने की जरूरत नहीं है सीनु भाई ने काया अगर कोई तुम से बत तमीजी करें तो तुम भी करो क्या फिनिश क्या फिनिश चल राक रामकृष्ण जी जी सीनु भाई सही किया ना सब कुस ठीक है लेकिन जगड़े के बीच में इस तर अरे मैं तो मस्ट फुटबॉल हूँ है क्या बात है सार्ट इस्क्यूज मी मैनेजर की केबिन कहां है उस तरफ तैंक यू अरे यह तो चूरी की तरह है ना ऐसी चूरी जिसको अगर हाथ लगाओगे तो हाथ ही कट जाएगा अच्छा यह अंदर चल क्या रहा है रामकृष्ण जी मैनेजर को लकवा कैसे मार गया कुछ रॉंग बोल दिया होगा इसलिए कपड़े की तरह धोर ही लगता है ओहो अरे वो रामकृष्ण नहीं आपको फोन किया है अलो फोन पर बत्तमीज इसे बात करने वाले तुम ही थे ना हाँ वो यह यह तो आप क्या करोगी थेंक्यू फर सपोर्ट सिनु भाई टीम स्पिरिटा जी क्या कहा टीम स्पिरिटा मिस्टर मैनेजर अज साटड़े है ग्लोजिंग दिसिजन कब और कैसे लेना है आप मुझे बताएंगे अरे मेरा कहने का यह मतलब नहीं था मैंडम क्या सर आप इतना मस्का लगा रहे हमारे बैंक में जितने कस्टमर है ना उनमें से एक चीटी भर है अटा देंगे आपका अकाउंट आप निकल लिए मेरे बारे मैं आसा बोला हां बोला तो क्या कर लोगी रामकृष्ण जी टीम स्पिरिड वाई शेखन का बहुत शौक है हां और तुम्हें हसी का मैनेजर मंडे 10 30 अगर आपने मेरा अकाउंट एक्सेस बैंक में हैंड़ नहीं किया तो मैं कंजिमर कोट में रहूंगी और तुम रोड पर यह कोई करोड़ पति है अपना खोले ना उसने मुझे एक दिन का टाइम में तुम तुम दोनों को देता हूं उसका अगांट इस बैंक में हराल में रहना चाहिए तुम दोनों इस बैंक नहीं रहोंगे यह ए सब कह देता हूं कौन बजा रहा है बे रिंग टॉन है सर ऐसा है तो ओक्राइज हलो हां काजा भाई काजा भाई अर्य आप बोल रहे हो अल्रेडी गेस्ट आ चुके है किसके बारे में बत करें अगर कोई है नहीं तो आपको खुदाना होगा आज जैसा प्लान किया था वैसा होना चाहिए यह कौनो वो ऐस्षरियम हम तुम लोग का नो यह सलमान मैं शारुखाए क्या हो गया बॉब यह तुम यहां भी आ गया गया कनिका हां ऑप कुलीस को फोन कर दें मैडम मैडम प्लीज में एक वर मेरी बात सुन लीजीए प्लीज मैडम प्लीज मैं तो बस क्लाइट हो ना आर स् मैडम प्लीज अरे सुनिये ना आपने आस पास बाउंसर लेकर घुमती है हम इसको मना पाएंगे क्या रास्ता भी तो नहीं है क्या या तो लड़ो या क्या कर रही हो तो तुम तीनों में क्या जगड़ा है मुझे नहीं पता लेकिन अभी ही हमारी हर बात मानेंगे आखरी व मैडम जी ने क्या बुला मेरी सहेली बहुत गुस्से में है अच्छा आप किसी तरह उन्हें समझाई है ना वरना हमारी जॉब चली जाए बदले में मुझे क्या मिलेगा तो आप हमसे क्या एक्सपेक्ट करती है हलो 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 सीधा हाइवे पर मत जाओ तुम पहले लेफ्ट पीने के लिए नहीं चाहिए बालों के लिए मंगवारी हूं अरे तो उसके लिए खुद भी जा सकते हो ना तो हम क्यों जाए मां की दूद में और डब्बे की दूद में फर्क पता है यह बियर और दूद का मतलब में मतलब समझा हूं या जॉब चाहिए जॉब चाहिए चिल्डिया हॉट किसी ने देखा तो नियुक्त कूल हो गई कि तुम्हें कुछ पता नहीं होता फरिकलती कर देते हो और मां भी मांगने तरवासे पे आते हो गट आप जो बोलेंगे हम करेंगे कल फोन पे एड्रस बताऊंगी आजाना सब सिप कर देंगे हाँ ओके माडम कोई बात नहीं रख लो आपके तो निकल पड़ी सौरी जी मैं शाधी शुदा हूं मैंने तुमसे बिल रखने के लिए कहा तिर इसके पैसे कौन देगा तुम्हें पैसे चाहिए जॉब चाहिए जॉब चाहिए आपको बेर चाहिए पिजा ओडर करना बहुत भूख लग किया यार आदा बर्जे जी यह सब क्या है वाफिस में रात को घर में और अब इधर करना क्या चाहते हो स्टॉपिंग चीचचचचचचचचचे हम ऐसे लोग नहीं हैं टोन टॉक मैं यहां हूँ यह तुम्हें किसमें बताया है रात मेंगे देना के नाग्ने कि तो मैं न क्या बात कर रही है माडम अगर यह गलती आपका बॉबी करता तो आप उसे भी इसी सदा देटी किया बोलो अरे सिनु भाई यह यह बॉबी कुन है इनके कुट्टे का नाम है ओ इसक्यूम माडम जा कि अद्या है माडम अगर प्लीजा एंग गलुटन फ्री थीन कृस्ट पेजर एंग ट्रीन तेम्स एंग अश्टी टीन क्रीन आप अजाओ यह बहुत वाट अलेपिनो अगर वाट प्ली टीजा एंग मोड खाला अश्पाइन का शुड़ यह बहुत आप अब ज़रा किसी और को भीज़े, तैंक यू सरे, हे, उसको वापस क्यो भीज़ा तुमने, वो नया है मैम, उसका यूनिफॉर्म पुराना है, पर शूज नये है, और लेते वक्त उसके हाथ कहा आप रहे थे, अगर गलती की, तो नौकरी चली जाएगी, यह डर उसके चेहरे पर दिख रहा था, ओर्डर प्लीज, क्या वो नया है, येस मैम, ठीक है, मैं बाद में बुलाती हूँ, थैंक यू मैम, इतनी शॉर्ट टाइम है, इतनी डीटेल्स कैसे पता चली, यू मना है, 576 मेगापिक्सल मैम, इंसान उसका इस्तमाल करना बन करके, 16 मेगापिक्सल सेलफोन यूज कर रहा है, अच्छा, तुमारी आखे इतनी पारफुल है, ठीक है, इस रेस्टरांट में कितने टेबल है, बताओ, हाँ, अगर सुनने वाला हो ना, तो कोई भी फिलोसोफी सुनाते रहता है, तोटल एरिया 4,500 स्कूर फीट, 11 टेबल, 44 चेर्स, 35 कस्टमर्स, 20 मेल, 15 फीमेल, 9 मेकर्स, 2 मैनेजर्स, 2 क्लीनिंग स्टाफ, 10 टेबल्स अर उक्युपाइड, वन टेबल इस रिजर्वड, 5 टेबल्स आफ फूट सर्वड, 3 टेबल्स वेटिंग फूट, एक टेबल पर बिल नहीं बराए, और एक टेबल पर फूट और नहीं किया, बिल काउंटर इस उन दे लेफ्ट साइड, हैंड वाश उन दे राइट साइड, तुम्हारी फ्रेंड्स मुझे देख रही है और चार लड़के तुम्हें देख रही है और तुम इस वक्त मुझे देख रही हो जो दिख रहा है वही बताया है तुम्ने जो नहीं दिखता वही बता सकते हो क्या मैडम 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 प्लीज मैडम उसने जो पूछा वही मैंने बता है मैडम प्लीज मैडम उसने जो पूछा वही मैंने बता है मैडम उसने पूछा तो मैंने बता दिया मैडम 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 प्लीज मैडम मैंनेजर को फोन करो मैडम फोन करो तुम रोगो निकालने को बोलोग या हमेन का बोलोगी तुम अबर पीछा करना बंद कर दो इसके लिए जो कहोगे वो में करूगी फर आप आप केहना की अकाउनेना है एक मिरीटा सेसे अब रलो अम जब से बात करना आदिया घाक को करना माठम मैटम मैनेजर viktig कि थेक्स थेक्स अब्दूलसलीम के पास से तुमने जो लैपटाप हासिल किया था उसमें से कुछ सेंस्टिव इन्फॉर्मेशन मिली है पागिस्तान में जो हमारे एजेंट्स काम कर रहे हैं उनकी सारे इन्फॉर्मेशन उसमें है उसको कैसे पता चला सर्सलीम को जब तुमने पकड़ा उस वक्त रेट जकेट में एक बंदा था जिसे तुमने शूट किया था याद है नहीं वह राव एनलिस्ट था उसी यह जा चुक होता तो हमारे लोग अब तक मारे जा चुक होते ऐसा नहीं हुआ मनलब इन्फॉमेशनी सेफ इड़ कल सलीम को को कोट में सब्मिट करने का ओडर मिला है इस चुटिंज्जरस तो चाहिए इस सिक्रेट के बारे में जानने वाला सलीम अकेला है शलीम के पास ज सो, पकका सलीम को भगाने का प्लान किया जाएगा कल जब सलीम को खोट ले जाये जाएगा तब उसे भगाने की कोशिक की जाएगी ऐसे नियूज आई है जब मालूम है कि डेंजरस है तो कॉट क्यूं लेकर जा रहेएं अगर इन सब बातों से डर जाएंगे तो देश को के से बचाएंगे किस रूट से लेकर जा रहे हो रूट मैप यह है तिहार जेल से कोर्ट 15 किलोमीटर्स के डिस्टन्स पे है ट्राफिक को कितना भी कंट्रोल किया जाए कोर्ट पहुंचने में मिनिमम पीस मिनिट लगते हैं तिहार जेल में और कोर्ट के सराउंडिंग में हेवी सेक्योरिटी होगी इसलिए वो लोग ओन दे वे ट्राइक करेंगे अन दे वे हमें प्लैन एक्जिक्यूट करना होगा उसको बाहर मत लाइए सर अगर बाहर ले आए तो बाद में पच्ट आएंगे आएव औरस टू फ उससे ले जाना आसान नहीं है कि लाए लगर शाम घव सोलग चर पालबे का बन्हाल वहार an कि रिस कि रिसकार कि मेर चको अ कि अरिए, घ्यें। ज्प, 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 मेर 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 ज्रिक टीआ। कर दो उख अख अचिया है उख उख खी है उख कर दो है झाल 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 साले, हराम भखोर, हर इंडियन्स के घर में बॉम लगाना पड़ेगा साला, अगर मुझे कुछ हुआ, तो इंडिया में आग लगाना पड़ेगा लग जाएगी, लेकिन इंडिया में नहीं, कुरेश के दिल में, पाकिस्तान कैम्प में, साले, अरे, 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 तुमने क्या क्या जानते हो तुम, वो जिन्दा क्यों चाहिया था सर, वो कोई सच्चा ही बताने वारा नहीं था, कुरेश के खिलाब भी कुछ नहीं बताता, अगर जिन्दा रहता तो किसे होटल को कैप्चर करता, किसे एरबस को हाईजक करता, वो जिन्दा रहता तो पबलिक को प्रब्लेम होता, और छूट जाता, तो पाकिस्तान में हमारे प्रब्लेम होता, होम मिनिस्टर को, मीडिया को, हिउमन राइट्स वालों को कन्विन्स करना कितना मुश्किल होगा, पता है तुम्हें, देश के सामने ये बहुत छोटा है, भागने के कोशिश करने वाले अब्दुल सलीम को, जिन्नोंने उसे भगाने के कोशिश के उनको आर्मी ने मारा है, बोलतीजे, खुरेशी के अलावा सब लोग खुश हो जाएंगे, फुल सिक्योरिटी के बीच में से अब्दुल सलीम को जेल से कोट ले जा रहे थे, उस वक्त अटेक करने वाले टेरिस्ट और आर्मी के बीच जो फाइरिंग हुई है, उसमें आर्मी क्या करेंगे? एंज्वा योटी अब ही कहा है आप? स़री मैंने तुम्हें बताया नहीं, फ्रेंट्स के साथ पार्टी कर रहे हूं। मुझे बीना बताए फ्रेंट्स के साथ पार्टी कर हूँ। हारे नहें फ्रेंड्स नहीं हमारे रामकृष्ण अच्छा रामकृष्ण के साथ हो ओ सारे दोस्त एक साथ बैठके कहीं दारू पी रहे होंगे आधी भी वही होगा मुझे दे मैं देखती हूँ फोन कट कर दिया है अर्जुन इसकी शादी हो गई है और एक लड़का भी है इसकी वाइप प्रिग्नेंट है इन दोनों की अंगीनद गर्फ्रेंड्स हैं मैंने सब देखा है अरे क्या तू यू मैं मेरी कभी शादी नहीं होगी सर लेकिन हमने तो शादी की है सर हम दो जो लड़की विश्वास करेगी वो आएगी उससे बताने के क्या जरूरत है जो लड़की तुम्हे समझेगी वो विश्वास भी करेगी उससे जुट बोलने की जरूरत है एसी लड़की गहां मिलेगी सर्च फर इट हमारा काम तु यही है ना एच्छ नहीं होगा तुम्हें क्या हुआ है कुछ दिनों से बॉबी न ठीक से खा रहा है न ठीक से सो रहा है रात को चीख रहा है और सुबद चीख रहा है रात को चीख रहा है मतलब और यह अवाज वह अग्यान रहे कि एक्सक्राइब कभी टांग उठाता है मेरे आते हैं जो मैं इसके बारे में पूछ रहा हूं तुम्हारे बारे में नहीं, हम, चीखता है तब टांग उठाता है, होल नाइट, डॉक्टर, हम, होल नाइट, हम, दिखने में तो बहुत चोटा है, लेकिन काफे स्ट्रॉंग है, कोई मेडिसिन हो तो, मेडिसिन से काम नहीं चलेगा, उम्र हो गई है न, इस्तरी स्पर्ष क चाहत है, मतलब, जैसे हमारे लिए डेटिंग होती है, वैसे ही डॉक्स के लिए मेडिंग की चाहत होती है, अब करना क्या होगा, डॉक्टर, इसके दो तरीके, पहला इस्तरी डॉक के साथ इसकी मेडिंग करवा दे, नहीं तो, फसाग, फसाग, ये क्या होता है, ये जिस प्रजाती का है, स्त्री डॉग भी सेम प्रजाती की होनी चाहिए, अगर मामला दूसरी प्रजाती पर चला गया तो जान का खत्रा हो सकता है, रेयर ब्रीट, लेकिन इतने बड़ी शहर में सेम प्रजाती की फीमेर डॉग कहां मिलेगी, ये तकलीफ उठाने की जरुवत नही थांक यू, डॉक्टर, अड्रेस तो यही है ना, अड्रेस सो करक्ट है, अब, स्क्यूज मी, हरे आप, ये लोग यहां पर, ये आपका घर है, ऐसे ही समझे, आईए, ओमाई गॉड, कम, नाइस प्लेस, ओ, सो क्यूट, बिल्कुल मेरी बॉबी की तरह है, ओ, बिल्कुल मे बिल्कुल मेरी पास भी सेम ब्रीड मेल डॉग है, बॉबी, डॉक्टर ने इन दोनों की मीटिंग के लिए मुझे आपका अड्रेस दिया है, अगर काम नहीं होगा तो डॉक्टर ने कहा है कि कट कर देंगे, वैसे डॉग इस मैंस बेस्फ्रेंड कहते है ना, अगर हम अप इंट्रेस्टेट, इंट्रेस्ट आपको क्यों इसको होना चाहिए, इसको इंट्रेस्ट नहीं है, यह अपको कैसे मालूम अभी आपने गा ना, डॉग इस मैंस बेस्फ्रेंड, रामकृष्ण जी, आज ड्राइड है, अज ड्राइड है अपने गर में कुछ बॉटल बच् आप रे, यह क्या है, रामकृष्ण जी, इनका दिल आता है, तो यह हमारे साथ खेलती है, और इंके कुट्टे का दिल आगया तो यह हमारी पेको की साथ, अरे इसी बात नहीं है, देखे मैं इसे अपनी कंपनी के लिए पाल रहा हूं, इसकी मेटिंग करवाएंगे, इसके के लिए मेरे पास ताइम नहीं है, दिखे ऐसी बात नहीं है, अगर जगड़ा है तो हमारी बीच होना चाहिए, उसमें इनका क्या कसूर, अरे जाओ जाओ, जाओ, लाओ, अमसे इतनी बीर मंगवा कर हजम कर लिया, और उसके बाद हमें धक्के मार कर बाहा निकलो दिया थ गुद बाई, एक अड्रेस का फाइंड़ देना होगा, आप खुद आएंगे तोफाइफ थाउजन मिलेगा, वाईफ थाउजन नहीं हैं फाइफ थाउजन नलेगा, फाइफ थाउजन थाॉजे क्यू, है हम जाएफज अपना सुन दूफला कर द juvenile, चैड़ा बाब्की, प दॉक्टर ये तो बहुत छोटी है, चाइल अब्यूस्ट केस हो जाएगा, लेट्स गो, थैंक यू, क्या हुआ, बहुत ताड़ी आप चलो, डॉक्टर, कैसे हैं आप, गुड गुड, हाई, ये देख, आ गई तेरी, मेल डॉग, नोट पे मैंने एज मेंशन किया था, कैसे पोसिबल है, डॉक्टर, अब ही सुप्रेम कोट ने भी ओके करती है, आईशू, जब जान पहचान हो जाती है, तुम्हें पूरा नाम लेकर नहीं बुलाता है, और जब मेरी जान पहचान हो जाती है, तो मैं फीज ने देती, आईश्वर्या जी, क्या है, अब पूरे दर्द के हैपी एंडिंग, किसको, आपके बॉबी को, और कोई रासा नहीं है, क्या, ओनली वन, फसाक, जैसे कोई अपसरा साड़ी पहन कर आरी है, ऐसा लग रहा है, आपके खिसमत देखकर बहुत जल्लोन हो रही है, मुझे, अहा, यह फिर से हमारी कंप्लेन तो ने कर रहे है न, रामकृष्ण जी, मुझे भी कुछ समझ मैंने यारा सिनु भाई, तु बहुत बोलता है, आप चिंता मत किजिए, मैं देख लूँगा इसे, सर, क्या रामकृष्ण, मैडम ने एक फेवर मंगा और तु मना कर रहा है, इंट्रेस्ट नहीं है, सर, क्या मतलब इंट्रेस्ट नहीं है, तु और तेरा वो दोस इस बैंक में रहे, इसमें मुझे कोई इंट्रेस्ट नह नहीं है, अच्छा चलो, फ्री में मताओ, घंटी का क्या लोगे बताओ, घर का प्रॉब्लम है, तो रिसॉर्ट बुग कर लेंगे, आप कितना भी कहलो, मेरा दिल नहीं मान रहा, एक खूबसुरत लड़की सामने से ओफर दे रही है, फिर भी समझने की कोशिश नहीं कर र रामकृष्णा, सर, आजकल की गंदी दुनिया वासना के पुजारियों से भरी पड़ी है, इस कल यूग में मैंने मर्यादा पुरोशत्तम को देख लिया, मेरा जीवन धन्य हो गया, लगता है स्कुरूडीला हो गया, बापरे, प्लीज, अब तो मान जाओ ना, प्लीज मा हम यहां क्यों आए है, अब उसे किड्नाइप करने के अलाबा हमारे पास कोई रास्ता नहीं, उसको किड्नाइप करना है, नहीं, उसके कुट्टे को, यह देखो, चालियों का गुच्छा लाया हूँ, तुन भी न, खुल गया, क्या कर रहे हूँ, डॉग प्रिंसेस का है, सुनकर पता कर रहा हूँ, अच्छा बेडरूम में, ओके, चलो, माई पेपो, कितना टाइम लगेगा, माई आओ, आज़ा, चलते हैं, सॉरी, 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 क्यारी ओन हां, ठाएम भी, मैं इस सॉरी, सॉरी, सॉरी सॉरी, जाष ञीए थीना कि मैं इतनोी बार सॉरी भूल रही हूँ, सॉरी न, जाुरी न, प्लीज, वह तुम मुस्कुरा रहा उ उ, हरी बाप्रे, मैंने तु मैंने तु सौच तुम दातَटोगे, और किट्नापिंग का केस करके हमें अंदर करवा दोगे यही करने वाला था लेकिन तुमने बॉबी के लिए जो रिस्क लिया उससे मैं कन्विंस हो गया थैंक यू कॉफी पियोगे तुम? तुम कॉफी भी पीती हो क्या? हेलो, मैं शरीफ लड़की हूँ, हाँ वो तो कभी-कभी फ्रेंड्स के साथ चल जाता है बस इतना ही अखेली रहती हो? या, जिस्ट मी अन बॉबी पामी पापा? मेरी मा नहीं है पापा दूसरी शादी करके आस्ट्रिलिया में शिफ्ट हो गए साल में एक आत बार मुझसे मिलने आ जाते तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता बट फोन पर भात करने के लिए भी उनके पास टाइम नहीं है बर्ड़े में गिफ्ट और साल में एक फोन कॉल कभी-कभी फैमिली को बहुत मिस करती हूँ करती है तो में आपके बट बट आपके अच्छी थी कॉफी बहुत अच्छी थी थांक्यू बैंक में इतना ज़ादा गुश्य में और यहां तुमें इतनी शान देखकर अच्छा लग रहा है लेकिन मैं भी तो इंसान ही हो ना हर लड़की की तरह मुझमें भी तो फिलिंग्स है तुम्हारी गर्फरेंड है नहीं है बॉइफ्रेंड लव नहीं बोल सकती हूँ नाई स्टैंडर्ड में ख्रश था पर वो तो मेरा क्रशी रह गया और अभी प्यार करने के लिए टाइम नहीं है चलो मेरा छोड़ो तुमने अभी तक किसी से प्यार क्यों नहीं किया सब लोग मुझे पागल बोलते हैं वो तो है तुम गुस्से वाले हो इतनी रिक्वेस्ट करने के बाद भी तुम माने ही नहीं तुम्हें इंप्रेस करने के लिए मैंने फॉर्स टाइम साड़ी पहनी थी पता है साड़ी सूट्स यूट स्माइल सूट्स यूट हम सब को इस तरह साथ में बैटे कितना डाइम हो गया ना सब लोग अपनी फैमिली के साथ हैं तुम अकेले क्यूं आया हो कोई बात नहीं अगली बार साथ मिली गया है क्यों भाई ऐश्वरिया क्या बोलगी है इसके पीछे जो पढ़िये वो लड़की कहां से स्टार्ट हुई है लव स्टोरी बैंक से स्टार्ट हुई थी फिर ओफिस कॉफी शॉप और अब तो उसके घर तक पहुंच गई है कौन हो लड़की वो मेरी बैंक के सारे काम तो दिन में किये जाते हैं तो फिर रात में किसी लड़की के घर जाने क्या जरूरत है इसकी जरूरत नहीं है वो तो खुदी यहां पर आजाएगी उसको बोलने की जरूरत ही नहीं है यहां नहीं नहीं है लेकिन उस लड़की को तो है ना लगव नंबर दो मैं पूछते हूं जरूरत नहीं है वो यहां नहीं आएगी और वो आ गई इसको यहां किसने बुलाया यहां कियो राम अपनी गर्फ्रेंड को मुझसे नहीं मिलाओगे गर्ल्फ्रेंड नहीं है सिर्फ्रेंड लेकिन तुमने तु बोला था बैंक में मिले थे वो मेरी कस्टमर है हम सब लोग ब्राम कृष्णा के बच्पन से फ्रेंड सो नहीं नहीं एक्शली हम लोग देरादुन के ट्रेंणिंग में मिले थे ओ बैंक की ट्रेंग देरादुन में होती है नहीं नहीं बैंक ट्रेंग के लिए नहीं हम एक ही फुटबॉल टीम में सिलेक्ट हुए थे उस जो गए मेरे लाइफ मेरे लाइफ में आगे और मेरे फैमिली बन गे इंव अब दिस इस अब दॉन द्दाइज एड़ को एटे शोट्स ऑके शेर्स रहुँछ प्रहुछ दो कि प्रहुछ करने चैनल देख रहुछ भी एड़ मेरे शोट प्रहुछ झाले भाई आज तुमसे एक बात करनी है कौनसी है सिर्फ कुछी मिन्टो में रेस्टोरेंट में कहां क्या चीज है सही से बता दिया लेकिन एक लड़की के दिल में क्या है ये ने पता चला क्या तुम्हारे मेगापिक्सल 576 को कुछ हो गया हाँ है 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 या हाथ यहा यख या हाथ यूख यू और में नशे में भी बात नहीं कर रही ओके ला स्टॉप दे काल स्टॉप जस्ट वान वेक में इतना बड़ा डिसिजिन कैसे ले लिया हूं ये मत पूछना मैं कोई जोला सल के पहागल लड़की नहीं हूं जल्दबाजी में डिसिजिन लेने के लिए मैं अच्छ मोर मैच्वर थेन यू तिंग यू नोग अट अधन होल बिग कमपनी सुनो मैं तुम्हें हग करके रोना चाहती हूं और हग करने के बात मुझ से जादा तुम खुष हो जाओगे ये भी बताया मुझे ऐसी सो विलिंग से मेरे अंदर सब बताना पड़ेगा तुम्हें हां डून्ट यू अंडर्स्टैंड क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ वो tutव घड़्यों वो tutव तो तो आ! वो! टाहिएब झालार!! किसध지 लगल Army वपड़ते का थैसरों ंन्म करा दो कर दो एद झाल झाल भाय टिमने स piùजी two ला खाल it झाल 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 घ्रिया झाल झाल कळ्या वजए दित है अ कउँड़ दित है कउट कर दो कउट कउच़ दित कउच़ दित उम कैने अज सब्साल अज सब्साल कर दो तुमंग झागकी आयाल कि बंचे झागा र Corps करेंusion युड जो रे विब दो कि इनि दियन डरेक c Right विवव प्याल लग कि अुम उन facade लेक कि अई अ र्लै प्राम केशना नाई! नाई! मार दूंगाई सो! का दिमे बैग? अला! का दिमे बैग? नाई! किसने भेजाये तुझे? किसने भेजाये तुझे? ये फोटोस तेरे पास कहां से आये? कहां से आये? खुल! गया नमबर अधी नेटवर्कषिन से पाहर है यह एकिडी सिंदेकή है यह एजए इजए जुटार जो अधिकी डीट अर्चिक्निया एकार द्रफ्टाहर है इमिडिटली ओक्यों का इंग विच फाइरिंग गोई सारे लोग मारे गए यही लिखो इसे मैं ले जा रहा हूं फीके सर बाइदो वे इसे इसके घर डॉप कर दो ज़रूर पड़े दो सिक्योरिटी दो चल जाल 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 उन लोगों का कुछ पता नहीं अर्जुन फैमिली को छोड़कर बाकी चारो को लेकर चले गए ट्रैकिंग भी नहीं कर पा रहे हैं इसके साथ इतना टाइम वेस्क्यों कर रहे हो वाल खल अपना वाल ऑख खल शिट किसके लिए काम करता है किसके लिए काम करता है किसके लिए काम करता हूँ यह जरूरी नहीं है किसने बेजाई यह पूछो किसने बेजाई तुमें किसने बेजा सुहेल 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 एबराहिम कुरेशी कुरेशी का बेड़ा तो खुद यहार में रॉख तुम सारे लोग एक साथ मिल जाओगे ना तु भी सोहल भाई को टच नहीं कर पाओगे अर्जुन यही एक सुबूत हमारे पास था इंड केर अब आओओट इटेल्स अबाओट सोहल लेकिन इन्विस्टिगेट कैसे करेंगे इसके विना ओ मैं गॉड्ट अर्जुन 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 भाई दोस्त है न इन्हें ऐसे देखके दर्द तो हो ही रहा होगा न अरे ओ बिना मसल के पहलवान तुमने सलीम भाई को मार दिया तुम्हें क्या लगा कि हम चुप बैठेंगे नो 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 दो घंटे तहकिकात करके टाइम वेस्ट किया तुने और उसी दो घंटे में दिल्ली से कराची मैंने इन्हें उठवा लिया तेरे ब्रेन की प्रोसेसिंग मुझे थोड़ी स्लो लग रही है अपडेट कर साले बेटा तुम लोग लेफ्ट से राइट पढ़ते हो और हम लोग हमेशा राइट से लेफ्ट पढ़ते हैं तो रौध वार बन जाता है जब तुम वार की शुरुवात करोगे तो हम वार की देंड करेंगे ति एंड बहुत सुना है तेरे बारे में मिस्टर अर्जुन अंडरकवर मार्शल, 100% सक्सेस रेट जब ये सुनता हो ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है सच में बहुत अच्छा लगता है अब साले मैं तुझे चैलेंज करता हूँ मैं इंडिया से, तेरी ही फैमली से, चार लोगों को यहां लेके आ गया तुम इंडियंस में दम है तो आ जाओ कराची और अपने दोस्तों को ले जाओ फिर देखते हैं किसमें कितना है दम तुने मा का दूद पिया है तो वहीं रुक साले, मैं आ रहा हूँ अभी क्या करना चाहते है उगुल करने सेर उन चारों को बचाने के लिए हमें कुछ ने कुछ करना चाहिए सर कुछ ना कुछ मतलब सर आपको तो पता है कि वो लोग रिस के ओप्रेशन करते हैं सर वाट नॉनसेंस जान देने को मैं हर दम तयार हूँ पाकिस्तान में बैठा आदमी हम कौन है हमारा नाम क्या है हम कहां रहते हमारी फैमिली कह है सब डेटेल्स हासिल करके हमारी लोगो किढ़नेप कर रहा है तो इंडिया में उनका नेटवर्क कितना बड़ा होगा सोचे सर कौन-कौन लोग उनको सपोर्ट कर रहे हम यह सब कुछ पता लगाना होगा तो अब तुम्हारा रो का कोई संबन्द नहीं है यो गेट डैट इन फैक्ट तुम यहां मीटिंग में हो यह सबसे बड़ी गलती ह सर प्लीज सर उन चारों को इंडिया करनी तुम इसे यहां से जाने के लिए बोलोगे या फिर मैं खोड़ी से बोलूं सर वो अर्जुन सर मुझे गवर्मेंट का सपोर्ट नहीं चाहिए कराची के एजन्स का सपोर्ट भी नहीं चाहिए सिर्फ आप जाने के ओडर दीजिए सर एमोशनल होने के लिए मैं कोई फादर या फ्रेंड नहीं हूँ रोग अचीफ हूं मैं मेरे उपर भी कुछ रूल्स हैं देश की प्रॉयर्टी है हर किसी की जान को बचाना मुम्किन नहीं है देश के लिए जीने वाले चार लोगों की जान नहीं बचा पाए तो देश को क्या बचाएंगे सर अर्जून As for the records, you are not my boss anymore. So don't try to stop me. वो चारों सिर्फ मेरे कलीग नहीं, मेरी फैमिली हैं. उनकी हिम्मत मैं हूँ, उनकी जान मैं हूँ. तुम यहां क्या कर रही हो? घर पर नहीं गई? सिक्योरिटी का क्या हूँआ? तुम्हें अकेला कैसे छोड़ दिया? कौन हो तुम? रामकृष्ण तुम कौन हो? अभी तुम घर जाओ, मैं बाद में बताऊंगा. जब तक मुझे सच नहीं पता चलता, मैं नहीं जाओंगी. मेरा नाम रामकृष्ण नहीं है. शेलू? सबके परिवार वाले प्ले स्टेशन गए. उन्हें कोई उठाया लिया है यह कंप्लेन निखवाने. मैं तुम्हारे पास आई हूँ, सचाई जानने के लिए. अरजुन, जब मुझे उससे प्यार हुआ था, तो पहले डर लग रहा था. फिर उसने मुझे सब सच बता दिया. तब मुझे लगा था, तुम उसके साथ रहोगे. तुसे कुछ नहीं होगा. ऐसा मुझे भरोसा थ आखरी मेना है, और दस दिन के बाद दिलीवरी डेट है. मेरा बच्चा बड़ा होने के बाद, पूछेगा कि मेरे पापा कहां है, तो मैं क्या जबाब दूँगी? जिस दिन वो पैदा होगा, अपने बाप की शकल देखेगा. और ये बैंकर रामकृष्ण का नहीं. अर्जुन का वादा है. अब तो तुम समझ गए ना, मैं कौन हूँ और क्या हूँ. तुमने जिससे प्यार किया वो बैंकर रामकृष्ण एक जूट है. और ये सच है. मैंने तुम्हारी जॉब से या तुम्हारी नाम से प्यार नहीं किया. बैंक एंपलोई रामकृष्ण का टालेंट देखकर उससे प्यार कर बैठी. और अब जब पता चला है कि तुम कौन हो, तो मेरी नजरों में तुम्हारी इज़त और भी बढ़ गई. मेरी लाइफ में कॉमा कब लगेगा और फुल स्टॉप कब लगेगा ये मैं भी नहीं जानता. यहां किसके साथ कब क्या हो जाएगा ये कोई नहीं बता सकता, अर्जुन. लेकिन हम अपने जिंदगी किस तरह जी रहे ये इंपोर्टन्ट है. इतनी बड़ी जिंदगी में खुशी का एक पल भी काफी है. बस जिंदगी बर मुझसे ऐसे ही प्यार करो. पासपोर्ट एक्सपायर हो गया मिया, फैमिली पूरी पाकिस्तान में रह गई. पुलीस को पता चला इलिगली रह रहे हैं तो उन्हा को आरेस्ट कर लेंगे. दो लाख रुपे फीस है और इसा भी लेको आया. परसों शाम तक जेसल मेर मार्केट में आजाओ, ट्रक वहीं से निकलेगा. हाँ जी, शुकरिया जनाब, निकलता हूँ. जो मोरें वहीं से लिए स्क्रप्र रह कंड़ाता सुख़ता जिए हैं थाप्री, याँ एरा गली। परादा जेसल आचलापता प्रादा में तारेस्ग जिसम्झा आरेस्ट्वाँ इस वक्त कोई डिस्टरबिंस नहीं मैंने तुम्हें क्लियर समझा दिया था उसके बावजूद यह सब हुआ है इससे रोका कोई लिना देना नहीं है अर्जुन इस नॉट इन ओडर इस थ्रोन आउट बैंक में लीव नहीं लगा है बैंक और रोक के पास कोई इंफर्मेशन मुंदक है बौक कोई देना नहीं है वो करांची ही गया है ये बात अभी तक clear नहीं है इसका मतलब क्या है वाट ड़्ब concentल बचाना चाहता यह बाद भी तुम्हें अच्छा से पता है तुम्हें उसे रोकना यह नहीं पता है क्या कर रहें तुम सर् कराची में जो हमारे एजेंट से उनको औरस बेजो अर्जुन जहां भी दिखे उसे खत्म कर दिया जाए शूट एड़ साइट सर बड़ इस दाट क्रिया सलाम वालेकुम सोयल भाई मैंने आपको पहले ही बोला था कि अर्जुन को छेड़ो मत और अगर छेड़ो तो छोड़ो मत लेकिन आपने दोनों नहीं किया तो क्या हुआ मेरा गेस सही निकला अर्जुन और लेडी कराची पहुँच चुका है आप हसर है तो क्या करूँ सब सही हो रहा है मैंने जैसा प्लान किया वो बिलकुल वैसा ही कर रहा है शेर की नजर अपने शिकार पे शिकारी की नजर अपने शिकार पे अगर ऐसा नजारा देख जाए तो शिकार देखने का मज़ा ही कुछ और है अब शेर बकरी के पास जाए या बकरी शेर के पास आए तो वो बकरी बचेगी क्या आप भोल रहे हैं वार्जुन तो मैं सोहेल हूँ कराची मेरी है यहां हर कदम बे उसकी मौत है आए जराव बुके मिलेगा मिलेगा नसा पताए कौन सा चाहिए गार्डन रोज दलिया लिली सिल्वर डॉलर पिंक लोटस यह लीजी शुक्रिया यहां हुआ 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 है आए-ौव्र यह हेफ सीड यू यू कम आओट नाओ तुम यहां क्या कर रहे हो बात करना है तुमें दीखते ही सूत करने का अट्र्ष कर रेगा है इतनी रिस्क लेकर इतनी दूर आया हूँ सिचुएशन को तुम्हाँरी सिचुएशन मुझे 01 नहीं सुननी यहां क्यों आए हो यह बताओ वरना इस गन की सारी गोलियां तुम्हारे सीने में उतार दूंगी समझे अगर मैं गन से डरता तो रौ में शामिल नहीं होता अगर मौझ से डरता तो कराची कभी नहीं आता है हम बात कर सकते हैं यहां हर जगा उसके आदमी है तुम्हारे लिए यह सही जगा नहीं है तुम्हें एक एड्रस देती हो तुम वहां पर आजाओ सबसे पहले फात्मा बाजार आएगा उस बाजार से तुम्हें सेकिंड लेफ्ट लेना होगा 500 मीटर की दूरी पर तुम्हें एक पुरानी बिल्डिंग दिखाई देगी ओपन देटोर लेफ्ट में छोटी विंडो है उसे खोलो 1, 6, 7, 9 क्या बात करनी है सोहेल मेरे टीम के चार लोगों को किड्नेप करके यहां पाकिस्तान लाया है उन्हें जहां भी छुपाया है वहां से उन्हें आजाद कराके इंडिया ले जाना है इंपॉसिबल सोहेल इबराहीम कुरेशी की तरह नहीं है दस जगाहों पे दस लोगों को वो एक साथ एक बार में ऑपरेट कर सकता है सोहेल का नेक्स्ट मुवमेंट लास सेकिंड तक किसी को भी नहीं पता चलता है उसे कब क्या चाहिए क्या करना है वो नहीं बताता टॉपिक वहीं क्लोज सोहेल की प्लैनिंग जान नहीं सकते तुम अगर यहां अपने दोस्तों के लिए आये हो तुम तो उन्हें भूल जाओ आउरेडी मार दिये गए होंगे अगर मार नहीं होता तो उन्हें इंडिया में मिलते ही मार देता इतनी प्लैनिंग इतना एक्जेक्यूशन नहीं होता किसी वज़े से उन चारों को जिन्दा रखा है बचाना है उन्हें जो बोल रही हूं तुम्हें समझ नहीं आता यह कराची है यहां कुरैशी को कोई टेच भी नहीं कर सकता कब कहां क्या हो जाए इसका कुछ भी पता नहीं यहां का शासन भी उसके ओर्डर फॉलो करता है आम से लेकर हास तक सबके सब उस कुरैशी की गुलामी करते हैं सोहेल को पकड़ना मुश्किल है नहीं मिलेगा तुम्हे मिलेगा इतनी सिक्यॉरिटी होने के बाद भी वो अपने घर में ही बैठा हुआ है सोहेल कोई खुश्बू नहीं है जो अपने आप ही फैलेगी अगर वो कुछ करना चाहता है तो एक जगा पर नहीं बैठ सकता प्लान क्या है? वन थर्टी क्यामराज और ये क्यामराज उनकी नजर में ना आए इस तरह से फिट किया है मैंने बट नू यूज हर एक इनसान का तो डेली रूटीन होता है लेकिन सोहेल का कोई रूटीन नहीं है सोहेल का कोई रूटीन नहीं है तो क्या हुआ? इन वीडियोस के अंदर एक क्लू है कैसा क्लू? जिस रोड से सोहल का कॉन्वोई गुजर रहा था वहाँ एक बार भी रेट सिगनल नहीं हुआ बताया ना कि यहाँ कुरैशी फैमली को प्रसीडेंट से बढ़कर इज़द दी जाती है अगर सोहल का प्रोग्राम फिक्स नहीं है और सोहल का कॉन्वोई रोड से जा रहा है तो उस रोड के हर सिगनल पे गाड़ी रुकेगी हर जंक्शन पे वहाँ के ट्राफिक पुलीस को इंस्ट्रक्शन दिया गया होगा सोहल का प्रोग्राम अगर किसी को पता है पर कमिशनर के मेल्स को एंक्रिप्ट कर लिया तो हमें सारी इंफरमेशन मिल सकती है मुझे कमिशनर की सारी डेली रूटीन डीटेल्स चाहिए कमिशनर डेली सुभा 11 बजे ऑफिस जाता है वन टू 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 लांच इवनिंग 6.30 प्रिस्टिक्टिट पब में जाता है डेली इवनिंग 6.30 तू 9.30 कमिशनर लड़कियों के साथ पब में रहता है शाम के नमाज के टाइम पर कमिशनर ऑफिस में सिक्योरिटी थोड़ी कम रहती है हम उस समय का इस्तमाल करके कमिशनर के लाप्टॉप से सोहेल का मेल डी क्रिप्ट करेंगे और कमिशनर का रूम एक्सेस करने के लिए हमें उसके फिंगरप्रिंट चाहिए होंगे कर्या, मुवरीड यहां जोब जारर मुवरीड लिए जर्चाहिए आड़ के लिए झाल झाल कि अग्सक्यूस्त अग्सक्यूस्त नग्सक्यूस्त रिको हो जो जाए भाउ पिर्ट यह श्यूर तकियू है आप अली खान नाइस मेटिंग यू सुबेदा कमिशनर के थाम इंप्रेशन कि उंप्रेशन रामन आप नचेशन है इंप्राट कर दो निए है एल धी खायन उड्यात हु मुझे ढूल हु मुझे मुझे थाम तर दून लाह जूत प्राइब वाह राख रख यू थेलुड़ दूराइं है और प्रहीं आपड़ा है वही ब्लाइव में प्रहुत मोज़ा है वहीं आपड़ा एफलो है प्रहा जटा हब शब शब लोगा быстро, Cost! Bisakah मैंता बैस वरी? जा रचना, दो को सुछा है? वि नहीं था? अलो, मैं कोड़ा है को बार बार फोन कर रहा है और बोल भी नी रहा है शुबधा, वोइस कमांड चाहिए मुझे, जल्दी, दिर इस नो टाइम, क्विक्ली वाट्यो नेम, अच्छली मैं सुन नहीं पाई, बाहर शोर था काफी बाहरा को अधिन वाट्योंट Construction मुहामज्मद, अली मुहामज्म। अलीह जादी मुहामज अलीह bạn मुहामज्माद अलीह जादी एन अच्छ cảफ़ूबर अच्छ, अजूच, अच्छ। प्रमक्षेस अर्जुन से अर्जुन , रजय अर्जुन वे लेट खब और रो... अर्जुन रड़ जीजु कर दोचा। इटयोट्स कुमोन, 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 कुमोन ए, यह हो गया से, समदना राओ क्या हो वो साप क्या कर रहे थे तुम लोग साप मैं तु नमाज पढ़ने कहा था कल शाम को सोहल इस होटल में जा रहा है पर किस से मिलने के लिए सम प्राइवेट जेट ओना सो वट नेक्स्ट मैं अब डिक्की खोलेंगी प्लीज कमिशनर ओफिस के मेल पे जो मैंशन है वो स्टा होटल यही है सोहल आएगा तो फूल सिक्यार्टी रहेगी ग्राउंड फ्लोर से लिफ्ट यूज करेगा वो जो स्ट्रेट नाइन फ्लोर पर जाएगी अधैन फ्लोर स्ट्रेट के सारे CCTV केमराज मेरे कंट्रोल में होगे और ये सब होगा कैसे? सक्षन टेक मेकानिजम, उसके उपर एक बार पैर रखने से, माइक्रो सेकंड्स में, वहां से एक इंजेक्शन सीधा निकलेगा, एक सेकंड के अंदर भेहोश हो जाएगा वो, रूम में ले जाने के लिए फाइव सेकंड्स, भागने के लिए टू मिनिट्स, सोहल को किड्नैप करके हम होटल के बालकनी से बाहर आ जाएगे, वाट अफ़ फेल्स, फंक्शन फर्स फ्लॉर पर होगा, फंक्शन चार घंटे तक चलेगा और इन चार घंटो में, सोहल कम से कम एक बार वाश्रूम जरूर यूज करेगा, वाश्रूम यूज करते समय हम सोहल को कैपचर कर सकते हैं, सेडेशन से वो छे घंटे तक नहीं उठेगा, पर उसके साथ तु सिक्यॉर्टी होगी न, हम उ इंटिलेटर का एक्जिट पॉइंट कहा है इट्स नॉट अ बिग डील बस हमने चो सोचा है वो हो जाए होप सो लेकिन सोहिल को उठा पाओगी न इसला है कर्सक्राइब करता हुई है He is walking towards lift He is getting into the lift चाचा यह लिफ्ट काम नहीं कर रही है और उसलिफ में जाये ना पूस्त पूस्त कौन है रहे तू सिकरिटी सर पावर प्रोब्लम इस बीन पूस्त शिट पूस्त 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 अजर इंठ वृण आईस मुस्त पूस्त सुभाइण पूस्त झाल झाल जुबेदा, सलाम वालेकुम वालेकुम असलाम मैं बढ़िया हूँ अर्जुन अर्जुन यह वालेकुम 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 मैं वालेकुम अर्जुन अर्जुन यह तो अर्जुन अर्जुन यह अर्जुन रिवालेकुम यह यह और अषिछ ले ले जो करा दो करां कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वेलकम तो माई कराजी बट वाट इस अर्जुना तू तो मार्शल अंडरकवर हंड़ेड परसंट सक्सस्रेट क्या-क्या बोला जाता है तेरे बारे में मैंने सुना है लेकिन क्या करें तेरा ये प्लैन फेल हो गया कितनी आसानी से पकड़ा गया तू मैं अपने प्लैन के बारे में क्या बता हूँ सोहेल ये तेरा कराची है यहाँ पर तू एक होटेल में है ये तुझे पता होगा होटेल तेरे कंट्रोल में है ये पूरे कराची को बता होगा बट इस कंस्रक्शन में कितने कॉलम्स हैं कितने बीम्स हैं कितने कॉरिडॉर्स हैं, कितने रूम्स हैं, कितने फायर एक्जिट्स हैं, कितने इसकेप रूट्स हैं, मुझे पता है। इसे ब्लास्ट करने के लिए मेरे ख्याल से 20 केजी RDX काफी होगा ना। सिंगल बटन, यौर चैप्टर क्लोज, तेरा बाप विकम्स लावारिस। अर्जवन छोड़ दिया तेरे को, चल निकल। अबे, बटन पे फिंगर मेरा है, दबाओं क्या। सब को बाहर जाने के लिए बॉल। वाश्रूम चलें क्या। तुने सोचा तेरे दिखाईन देने वे पूरा कराची ब्लास्त हो जाएगा। ऐसा नहीं हो अरे। मेरे दोस्तों को कहा चुपाया तुने। बॉल। बॉल। तू कहना क्या चाहता है, मुझे बता सकता है। बट तुझे जो चाहिए, वो सोहल से पूछना होगा। मैं सोहल नहीं हूँ। अर्जुन से मुलाकात करने के लिए, मेरे हमशकलो को वहां बेज दीजिए, जिससे कराची में उसका सपोर्ट करने माला एजेंट और उसका सेफ हाउस सब फिनिश। अर्ज देंगो अर्णा से देंग अर्णा अर्णा वर्ल वर टू में ब्रिटिश जनरल ने 9-11 में हिलेरी क्लिंटन ने हमशकल का इस्तमाल किया कई सारे वर्ल लीडिर्स हमशकल करते हैं यहां पे सोहल भाई का हमशकल मैं मुझे सोहल समझ के बात कर तेरी हर बात उन्हें सुनाई देगी नहीं समझा मुझे जिन्दा चाहिए ले के आओ अर्जुन पूरे प्लेस को घेर लिया गया है यह सेफ हाउस है यूनो वाट टो डू बट तुम यह लोग यहां पर मेरे लिया हैं गो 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 सुपना प्लेस प्लेस उक्ट के ंप कहाँ है। तों मुझे बिन्गा बट्थ ठक चन्हों है जिन्गें है बिन्गीर बिन्हों है ऒागब बुझे जिन्दा ल्या है प्ले फ्लेस इन्मुझे जिन्गए बपलेख उख़न कन्होँ इन्ग कर सुबढ़ अभ्लस अ पसमौन! कर दिए पकार कर दोली कर दूल चर्च निमक कर दूल ऐसा दोल वहां चाला क्या हो सलाम अलैकुम बिलाल भाई वालेकुम सलाम भाई यह क्या हो रहा आई सोहल क्योंकि ऐसा मुझसे बात किये बिना मेरी पर्मिशन के बिना पब्लिक पलेस पर ओपन फैरिंग हो रही है बिलाल सहाब बिलाल सहाब बही पेशेंट हम जीते हैं पाकिस्तान के लिए मरेंगे पाकिस्तान के लिए यही स्लोगन होना चाहिए हर पाकिस्तानी का तुम्हारी ये स्पीच किसी रोड शो या क्राउड पूरिंग के लिए सही हो सकती है सोहिल लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसे आने वाले वक्त में पूरी दुनिया को जवाब देना पड़ेगा तो मनमानी मत करो तो जाओ, अकेले लड़ो फिर समझ में आ जाएगा कि हिंदुस्तान काफिरों करही वीरों का देश है और अगर वो काफिरों का देश होता तो अब तक हमारे हाथों में होता जाओ, अमेरिका से भीग मांगो बेटा, जबान समाल के बाद कर नहीं तो ISI के रिस्पेक्ट के लिए अगर तुझे उठा सकता हूँ तो नीचे गिरा भी सकता हूँ क्या करेगा, क्या करेगा तू सोहेल भाई मेरी टेंशन क्या ये तो पता ही आपको पंद्रा घंटे के अंदर उसे पकड़ कर तुमारे सामने खड़ा करूंगा तुम सर्फ इंतजार करो बंद करो कराथी उपर जा के चेक करो अपराइब न्हिस करे जादर इंतजार आपको इंतजार अपराइब भाईब इंतजार यज़के वाल अब हाँ इंतजार इंतजार अब हाँ चुमार क्या हुआ कुछ मिला कि अस दर्व देखू अच के भागना नीचे यूँ अओ कर रहे है सर एमना आजा बॉडी में दो बुलिट जाने के बाद भी वो अभी तक मेडिकल शॉप में नहीं गया करांची में कौन उसकी मदद कर रहा है पता करा पता चल जाएगा यह मेरा घर है डर्नने की जरुवत नहीं है मेरे अलावा कोई नहीं रहता यहां मैं यहां पर रहूंगा तो तुम्हारे लिए रिस्क है पर बाहर जाने में उससे भी बड़ा रिस्क है समझे यू अननो वोट्स आपनिंग इन कराची बाहर तुम्हारे लिए मौत इंतजार कर रही है मुझे मेरे दोस्स जिन्दा चाहिए कुछ भी करके उन्हें बचाना ही होगा मेरे डैड रॉ एजेंट मैं पिछले 35 साल से पाकिस्तान में रह रही हूं डैड यहां कमिनिकेशन इंजीनियर बनके रहते थे कि एक हाथसे में उनकी मौत हो गई है कि आए मिस इंग है कि डू यू मिस सब्सक्राइब कि अग्यों बताना चाहो तो बता सकते हो हलो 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 कि अर्जुन मुझे पता है कि फोन पर तुम ही हो अर्जुन प्लीज बात करो मुझसे अर्जुन बागी गल्फरेंट्स की तरह मैं भी पता नहीं कब आओगे इस इंतिजार में रहती हूं डिनर के लिए चलो मूवी लेकर चलो मेरे साथ टाइम स्पेंड करो अर्जुन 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 अलो अर्जुन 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 क्या हुआ मैंने गुलबर मंगले के पास जो सर्वलांस कैमरा रखा था वो अर्जुन अर्जुन 130 कैमरास मेरी करांची में वो भी मुझे बिना पता चले वह मानना पड़ेगा आयसाई को तुमसे ट्रेनिंग लेनी चाहिए अर्जुन तेरे चारों दोस्त कहा है और किस हालत में है उन्हें बागलों की तरह तू डून रहा है ना हैना अर्जुन वसको कुच मत करना वसको कुच मत करना अठीक अई अई सू laugh नई अच्या अब तातात्क ट्रेस्ट सित्सी तियनसक की और सित्साँ ग्या तेरा एक-एक कदम जैसे-जैसे मेरी तरफ बढ़ता जाएगा, मैं एक-एक को मारता जाओंगा, फिर भी तो यहां आएगा, तेरी मौत को रिकार्ड करके, इंटेनेट पे वारिल कर दूँगा, समझ में आया, इसका वीडियो रिकार्डिंग हुआ? यस, टो बहुता जाएगाएगाएग इस मौस को www.salini- यदख़तम्यू.ध कुछ ये दिनों में जी एट समिट होने वाला है जलदी सेंगापूर में जी एट समैट जिस बिल्डिंग में होने जा रहा है महां 76 कैमरास बाहर 120 कैमरास अंदर ये जी एट समैट 28 को हो रहा है हम 26 को उन तीनों को सिंगपॉर सीकर्ट तरीके से ले जाएंगे इस बिल्डिंग के आसपास लगे, हर कैमरे पे हमारी नजर रहेगी ताकि वो बचना पाए So, प्राइवेट जेट में उन तीनों को साथ में जी एट समिट में भेजा जाएगा और वहाँ वो अपना प्लान एग्जेक्यूट करेंगे कैसा प्लान? अठाइस तारीक को, इन तीनों को विल्चेर पे बिठा के उस बिल्डिंग के अंदर एंटर कराने की कोशिश करेंगे सेक्यूरिटी उन्हें रोकेगी, उसी टाइंग पे उनकी बॉडी में हमने जो बॉम लगाया होगा उसके रिमोट की बटन हम दबा देंगे, फिर बॉम पर उससे पाकिस्तान को क्या फाइदा होगा? इंडिया कहेगी कि ये पाकिस्तान ने किया, और पाकिस्तान ये प्रूव करेगा कि ये इंडिया ने किया पर कैसे? हमारे पाकिस्तानी गृप को वर्ल मीडिया में अनाउंस करने के बाद वो सब इंडियन रॉइजंट्स हैं ऐसा इंक्वाइरी कमिशन के सामने पाकिस्तान सबूत देगा दरसल पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की जारी है यह जी एट कंट्रीज बोलेंगी उसके बाद इंडिया वाले कितने भी सुबूत दिखा लें कोई फाइदा नहीं होगा कैसे भी कैसे भी कैसे भी उसे रोक नाई होगा अर्जुन अभी तक जिन्दा है जिन्दा रहना चाहिए बिलाल सहाब जी एट समिट हो जाने के तुरंद बाद अर्जुन हमारे अहां सीक्रेट मि फिर वो कहीं के नहीं रहेंगे गड़ाएंगे बेचारा इंडिया पूरी तरह से समिट में एक ही दिन बचा है तुम्हें पता है ना उधर सोहेल के साथ पाकिस्तान की गवर्मेंट कड़ी है और तुम्हारे साथ मेरे अलावा कोई नहीं है कैसे फाइट करोगे अर्जुन हुआ हुआ है जुबेदा अब्दुलसलीम सीरिया आ रहा है यह इनफोर्मेशन पास करने वाली यही थी वहाँ पर तुम्हें हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी सरदार एरिया में एफाई हेटकॉाटर के सामने हमारा एक एजेंट बुके शॉप चला रहा है यूगो एन मीट इम ही विल गाइड यू तू आवर लोकेशन सिर्फ कवर अलग हुआ है मिश अंचानक के इस ओन मेरा गेस करेक्ट है अर्जुन वो लोग हमारे आद्मियों को कल साड़े ग्यारा बजे कराची से प्राइवेट जित में लेकर जा रहे हैं शियोर दे अर गोइंग ट्राइक दे समीट और फिर वो इंडिया पर ब्लेम करेंगे I know we are on the threat सर पर सोहेल जरूर कोई ने कोई गलती करेगा इगो अब्दूल सलीम को सीरिया भीजा कराची में राइजेंट्स कौन है ये डीटेल्स जानने के लिए राइजेंट्स के साथ जी एट समिट डिस्ट्रॉय करना चाहता था हमने उसे रोख दिया उसी एगो की वज़े से सोहेल हमारे बंदियों को एक्जिक्यूट करने का प्लान कर रहा है और डॉट्स और नाउ कनेक्टेट सर उसकी ताकत उसकी कमजोरी एक ही है उसका इगो है तो अब क्या किया जाए सोहेल ने उन्हें कहां रखा है कहां लेके जा रहा है कुछ पता नहीं है, उसकी सिक्योरिटी में घुसकर कुछ नहीं कर सकते, यहां का एरपोर्ट ISI के कंट्रोल में रहता है, अब हमारे पास एक ही रास्ता है, एरपोर्ट के रास्ते में ही रेस्क्यू करना पड़ेगा, 11.30 की फ्लाइट है, 10.30 के पहले उन्हें मूव करेंगे, और उनके सर्कल क्रॉस करते ही हम उन पर अटैक करेंगे, वहां पर क्या हो रहा है यह समझने से पहले ही हम अपने लोगों को रेस्क्यू कर लेंगे, कराची में हमने सारे एजेंट्स को एक्टिव कर दिया है, वो लो अर्जुन, कुरेशी के ओन हाउस में से एक और कॉनवाई बाहर निकल रहा है, हमारे लोग किसमें हैं पता नहीं है, कितने भी कॉनवाई निकले सभी को एरपोर्टी जाना है सर, दे विल कन्वर्ज अट वाहाब जंक्शन, अर्जुन, तुम जिस तरह से बता रहे हो, क्या वो लोग सच-मुच वहाब जंक्शन पर ही जा रहे हैं? I can see them, sir. Ready, all the vehicles are taking different routes. वो लोग कहां जा रहे हैं, पता नहीं. हमारे लोगों को किस कार में ले जा रहे हैं, पता नहीं. तब इस है निस. एक कॉनवाई टाइम पर स्टार्ट नहीं हुआ, sir. There was some delay. ये वेहिकल्स इस वक किस रूट पर जा रही हैं? ये इन वेहिकल्स को भी नहीं पता, sir. सोहल उनको सारे इंस्ट्रक्शन्स दे रहा है, sir. ट्रेक करो. वो किस कार से इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ज़रूरी नहीं है, sir. कहां से इंस्ट्रक्शन्स आ रहे हैं, ये ज़रूरी है. अगर हम सोहल को रोक लेते हैं, तो कॉन्वोई भी रुप जाएगा. गिट में दे ब्लड़ी एर संदे कार्स यहां से लेफ्ट अनलो टेका राइट जार इमीडियेटली अर्जुन सभी कार्स को एक ही जगह से इस्ट्रक्शन आ रहे हैं सुहेल सुहेली इस्ट्रक्शन दे रहा है सेवन किलोमेटर तुलियोरेस्ट सुहेली इस्ट्रक्शन वहीं से आ रहे थे कम्यूनिकेशन रिलोड कर दिया होगा उस्ते लगता है वोबिदमार्श कहीं और ही है जो समय बर्बाद कर रहा है अर्जुन वो लोगे एरबोर्ट पहुंच चुके हैं हर्याप वी डोंट है टाइम अर्जुन वो यहीं कहीं है अर्जुन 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 तोम्हारे फ्रेंड्स को फ्लाइट पे मिठा दिया है सार वो नीचे टनल में है एस्माल चेंज इन प्लान दाद अब लास्ट चीर्च शमिट में नहीं होगा कि डेलिगेत्स जिस हुटल में थहरे हैं वहां होगा 180 डेलिगेत्स 3 बॉंज सहल क्या हुआ नहीं डाद अब गल यू बेक the flight is on the runway already the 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 आपिछ गूम्हां पर नहीं हुआे से लिए नहीं है हाँ Sohail. Arjun, FaceTime On,e Arjun? अब फ्लाइट को इस सिवक्त रोक。 नजह डाद. व्राइट नी रुकी तो Sohail की साहँ से रुख जाएगी . Call the flight back. Time is running out dammit! Okay relax. Chief, stop the flight. No. I can't do that. I say stop the flight! Not possible lot. Stop the flight! क्था वाट तु यू वाउंट उस एरपोर्ट से फिर्लीडियन चेकपोसि नम्बर फॉर्टी फॉर्टी फाइफ पहुचने के लिए दो खंटे लगेंगे गे मेरे फ्रेंड्स को अहां लेकर आ मैं तेरे सोहल को वहीं पर दूँगा यार टाइम स्टार्ट्स नाओ कुरेशी भाई पिछले तीन महीने से इस मिशन पर काम चल रहा था पता है न आपको यह पाकिस्तान की इज़द का सवाल है यह मेरे बेटे की जिन्दगी का सवाल है ला झाल माँगा ले बोसीत महीज्डास जा में ten जैने का सवाल का अऊँए अवह रलो ही यह म Васी है प्रुट। स्वाहिल कहा है कहा है मेरा पेटा कहा है कि तुझे दो घंटे का टाइम दिया था वो तुझे कराची से इधर आने के लिए नहीं तेरे बेटे को इंडिया शिफ्ट करने के लिए बंद करो कराची कहकर कराची पर हुकूमत करने वाले यह मैंने कैसे किया देखना चाहता है ना जब तेरे जैसे टेरिरिस्ट देखते हैं तो यह तो इंडियान आर्मी है सिंगल सिगनल काफी है पाकिस्तान के बॉर्डर को बदलने के लिए अगए अगार ना के तेरे कराची में आकर तुझे कराची से बाहर निकाला है जो मौत से नहीं डरता वह तेरे बुलेट से क्या डरेगा कुरेशी है अर्जन तेरा फोन बज रहा है, तेरा बेटा सोहेल, उठा, सोहेल, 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 तुम ठीक तो नहीं है, बेटा, असलाम आलेकूम कुरेशी भाई, पहचाना मुझे, कुलकर्णी साहेब, ओ, थैंक्स, मुझे याद रखा इसलिए, अगर मेरे बेटे को कुछ हुआना तो मैं, तुम्हारा बेटा, गव्मेंट कस्टड़ी में नहीं है, इस समय वो मेरी कस्टड़ी में है, जब तक मैं ओके नहीं बोलूँगा, तुम्हारा बेटा यहां से हिलेगा भी नहीं, यहारा बेटा, हम चारो लोग बॉर्डर क्रॉस कर लेंगे, लेकिन तेरा बेटा इंडिया बॉर्डर तक नहीं आएगा, तुझे देखते ही शूट एट साइट का ओडर दिया था इंडिया वालोंने, फिर तुने इतना बड़ा रिस्क्यों लिया, तुझे बताने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि तु अपनी जान बचाने के लिए पाकिस्तान आया, और मैं इंडिया को बचाने के लिए पाकिस्तान आया, मुझे टच करने वाला कोई भी करांची से आज तक जिन्दा इंडिया वापस नहीं गया, लिखेने समय अप्राइश है सौहेल, सौहेल, तु ठीक तौ है न, तु ठीक है न, बच्चा, सौहेल सौहेल कहा है बता सौहेल, सौहेल कहा है अर्जन, पुरेशी, जैस बॉड़ी डबल का इस्तेमाल तु ने मुझे पकड़ने के लिए किया था, उसे बॉड़ी डबल का इस्तेमाल करके मैं तेरे बेटे को यहां ले आए अर्जन, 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 इतनी तकलीफ मत उठा तू, जी एट समिट होने के बाद, पाकिस्तान खुद तुझे इंडिया के हावाले करेगा झाल यहां करेणा औरको को सब्सक्राइब, इसकर्इमार्य सुम्स्पारा इसससे जए, को रहां प्रखको Candi अरे यह तो बल्कुल तुम पर गया है वही आँखे वही नाख देखो अर्जुन बल्कुल इसी की तरह है न अरे मेरा बेटा किसी इर्रिस्पॉंसिबल के तरह बाइक अक्सिडेंट या कार अक्सिडेंट में उनके मौत नहीं हुई है और नहीं किसी फालतु जगडे या शराब पीकर उनके मौत हुई है उन्होंने अपने देश के लिए अपने प्राणू के आहोती थी है कि आयों और मैंनों भारत के सबूतों को नजर में रखते हुए जी एट कंट्रीज ने फैसला किया है कि पाकिस्तान पुरैशी को भारत के हवाले कर दे गुड़ जोब अर्जू सॉरी सर इस मिशन में एक पार्ट पेंडिंग रह गए वो क्या यह गद्दार है तुम्हें कैसे पता चला रॉसर कर दो दो खार्ट पार्ट रहां जे कार रहां को जा।